और बोर पर्मारू सुनशन автомacker का एक इंप्सम।न टोपिक देखने जाँ रहे हैं और टोपिक का नाम है बोर Test का नाम है उसने पर्मारू के बारे में बताया है जो भी चीज़े हम इसे में देख रहे हैं इलक्तौन चारो तरफ भूम रहा है इलक्तौन के चारो तरफ कच्छाई पाई जा रहे हैं सेल्फ पाई जा रहे हैं उन सब के बारे में बोर जो है डिटेल बे बता रहा है उनी को हम एक विस्तार से यहाँ पर point wise करके देखने जा रहे हैं समसे पहली बाग है कि जो बोर का परमाडू model है ये 1913 में आया है तो पहली लेन हम लिख सकते हैं कि बोर का परमाडू model 1930 में प्रस्तुत किया गया है 1913 1913 में प्रस्तुत किया गया है इसकी मुख बिसेस्ताई निम्न है तो क्या कि इसकी बिसेस्ताई हो सकती है वो हम यहाँ पर point wise करके देख रहे हैं तो जितनी बाते हमें प्रमाडू के बारे में पता है उनमें से अधिकतर बाते बोर में भी बताई है जैसे पहला point पहला point यह कह रहा है कि electron नाभिके चारो और बिताकार कच्छाओ में गती करता है जैसा हमें पता है तो यह बात हमें किस ने बताई हैं यह बात हमें बोर में बताई हुई है कि इलक्टोन नाभिक के चारो और बित्ताकार कच्छाओ में गती करता है इलक्टोन्स आर मूफ एराउंड दा नूकलियस इन सर्कूलर पाथ एक सर्कूलर पाथ पर ये मूफ कर रहा है फिर ही कह रहा है दूसरा पॉइंट में कह रहा है कह रहा है कि नाभिक के चारो और देखिए नूकलियस है कह रहा है नाभिक के चारो और अनीग बित्ताकार कच्छाओं संभव है ऐसा लेकिन इलक्टोन उन सभी बित्ताकार कच्छाओं में नहीं मूफ करेगा उनमें नहीं घुमेगा, इलक्ट्रोन कुस मिश्चित कच्छाव में ही गती करता है तो अगली बात जो यह कह रहा है, अगली बात यह कह रहा है कह रहा है देखें, नाभिक के चारो और, क्या हो सकता है चारो और, अनीक, बृत्ताकार, कच्छावें, संभो हैं एरोप्लेन जा रहा है, माइन नहीं करेंगे संभो हैं, लेकिन, लेकिन, इलक्ट्रोन, लेकिन, इलक्ट्रोन, सभी कच्छों में गती नहीं करेंगा कुछ बिसेश प्रकार की कच्छाई होंगी, उनहीं में गती करता है लेकिन, किन, लेकिन, इलक्ट्रोन, कुछ है, निश्चित, कुस निश्चित कच्छाव में, कुस निश्चित कच्छाव में ही, में ही गती करती हैं सब में नहीं गुमेंगे बई, गती करती हैं ये अगला point इसमें कहा, पहला point कि अनिक बृत्ताकार कच्छाई और इलक्टॉन जो है नाभी के चारो और बृत्ताकार कच्छा में घूम रहा है, दूसरे point में कह रहा है, धेड़ सारी कच्छाई हो सकती है, सब में नहीं घूमेगा, कुछ ही कच्छाई में घूमेगा, अर उनहीं कच्छाई में घूमेगा, जिन में इसका, जिन में इसका, ये बहुत important point है, जिन में इसका कोड़िये समवेग, कोड़िये समवेग, h upon 2 pi के, पूर गुरित होगा, पूर गुरित होगा, जिन में इसका कोड़िये समवेग, h upon 2 pi के पूर गुरित होगा, तो ऐसी कच्छाई में निश्चित हैं, और इन कच्छाऊं को क्या कहा गया, इन कच्छाऊं को अस्थाई कच्छा गयते हैं, तो कहा गया है, कि इलक्ट्रॉन जो है, जिसमें इसमें कोड़िये समवेग, h upon 2 pi के पूर गुरित होगा, इन कच्छाऊं की संख्या, इन कच्छाऊं की संख्या, निश्चित है, निश्चित होती है, सब में ऐसा नहीं होगा, कि सब में इसमें कोड़िये समवेग, h upon 2 pi के बराबर है, वो निश्चित कच्छाऊं हैं, निश्चित होती है, और, निश्चित होती है, और, इनको, और, इनको, अस्थाई कच्छाऊं कहते हैं, यह खास बात है, उनको हम क्या कहेंगे, अस्थाई कच्छा कहेंगे, यानि कहने का इसका मतलब क्या है, कहने का यह मतलब कि देखिए, कि यह मानिये, एक इलक्ट्रोन जो है, ऐसे घूम रहा है, सर्गुलर पात पर, और, यह मानिये, यहां से इसकी जो त्रिज्या है, वो आर है, और, यह मान लेजिए, n है, n बराबर 1 है, और, यह इलक्ट्रो का जो वेग है वो R है और electron का जो द्रबिमान है वो M है ऐसा तो यह कह रहा है कि बाहिए देखे होगा H upon 2Pi के यानी MRV proportion की sign हटाईए तो यहाँ पर आपका एक N आ जाएगा यह हो जाएगा N H upon 2Pi के N क्या है N है इसका मुख्य quantum संख्या मुख्य quantum संख्या या कहीं कहीं आपको ऐसा भी लिखा होगा कि N को क्या कहते हैं सेल भी कहते हैं चाहें आप सेल कहें चाहें मुख quantum संख्या कहें बराबर है इस तरीके से यह रिलेक्शन बहुत important है कि एलक्तों सभी कच्छा में गती नहीं करेगा वह उन्हीं कच्छा में गती करता होगा जिसमें इसका कोडिये समवेग H upon 2Pi के बराबर या उसके गुरन गुरन फल में कहने का मतलब है कि मैं लेखे एच ह अपॉन 2Pi होगा यह की कि बढ़ती जा रही है, cell की संख्या बढ़ती जा रही है तो ये कहने का किसका sense था ये कहना था इस bore का कि ये condition होगा तभी ऐसा आपको देखने को मिलेगा, तो सबसे important point ये है इसका, कि mrv is equal to nh upon 2pi होना चाहिए ये अगला इसका point था अब देखें यहाँ पर, next point इसका देखें, अगला point कह रहा है देखें, अगला point कह रहा है कि ये जो कच्छाई हैं जिनने अस्थाई कच्छा कह रहे हैं यहाँ पर electron का ना तो उर्जा का और शोशन होगा ना तो उत्सरजन होगा यानि अगला question ये अगला point इसका था कि अस्थाई कच्छाई में अस्थाई कच्छाई में इलोक्ट्रोन इलोक्ट्रोन के उर्जा का और शोशन तथा उत्सरजन नहीं होता है उत्सरजन नहीं होता है आसा लेकिन लेकिन येदि इलोक्ट्रोन येदि इलोक्ट्रोन एक अस्थाई कच्छाँ से एक अस्थाई कच्छाँ से कि दूसरी कच्छा में लाइट चली गई है कोई बात नहीं मैं इसे कॉंटिन्यू कर दे रहा हूं लाइट चली गई है थोड़ा सा यह करेंगे हाँ ओक्या कि अगरी कि स्क्राइब कि अगरी देखने वाले हैं हम लोग आगर देखने वाले हैं हम लोग चौत्रा पॉइंट इसका देख रहे हैं कि अगर माल दीजिए सपोस करिए इधर दिखें इसे हैं इलक्टॉन जो है न्यूकलिस के चारोर चकर लगा रहा है इलक्टॉन उन्हीं कच्छा में चकर लगा रहा है जिसमें इसका कोड़ी सम्वे मर्वी इस इकवल टू नह अपॉन नह अपॉन टू पाई के एकवल होगा यह इसके पूर गुड़ित होगा इसके मल्टिपल में होगा अगर इस तरह का कॉन्फिगरेशन है तो वहां पर इलक्टॉन का ना तो उर्जा का ओशोशन होगा ना तो उत्सर्जन होगा लेकिन आगर इलक्टॉन जो है एक अस्ताई उर्जा अगर हम इसकी उर्जा मांनते एवन है से दूसरी अस्ताई उर्जा माने लेते Etow में आता है तो हमेशा जो उर्जा का उत्सर्जन होगा वह एक विकरण के रूप में होगा थासं है और यह किसके बराबर होगा, कितना एनर्जी यहां से रिलीज होगी, तो E1 के एनर्जी एगर ज़्यादा है, E2 के एनर्जी कम है, तो इसका मतलब है E1-E2 के बराबर उर्जा का और शोशन होगा, या तो उत्सर्जन होगा, यह कहने का मतलब है यहां पर, देखें, कच्छा से दूसरी अस्थाई कच्छा में अस्थांत्रित होगा, इलोक्ट्रोन, तो उर्जा बिकरण की रोप में और शोशित, अथवा उत्सर्जित होगी, और उसका मान जो होगा, इस डेल्टा E के मान के बराबर होगा, यानि कहने का यह मतलब है, देखें, कहने का यह म मानते हैं, तो E is equal to होता है, H mu, ऐसा, इस E का मान, अगर हम यहां से क्या निकालना चाहें, यहां से गर हम mu बराबर निकालना चाहें, mu क्या है, mu is abriti, frequencies से आप कहते हैं, यह क्या है, abriti है, frequency है, तो mu is equal to क्या हो जगा है, E upon H, ऐसा, H क्या है, Planck निया तांग है, H बराबर निया तांग, इसे Planck निया तांग के नाम से जानते हैं, ऐसा, तो H की E की मान देखे क्या है, E is equal to किता है, E1 minus E2, upon H, तो इस relation से हम क्या कर सकते हैं, उस electron की आपरिती को भी निकाला जा सकता है, तो जो चौथा point होगा, last point होगा, उस point में हम यह क्या दिखा सकते हैं, हम दि energy E1 है, और दूसरे ओरजा अस्तर की energy E2 है, तो दोनों का difference हम निकाल करके, उस electron की आपरिती को भी निकाला जा सकता है, तो यह सारी बाते जो हैं, बोर के द्वारा बताई गई हैं, कि वो चार point है, और चार point में सबसे important point, तीसरा point है, इस point को जरूर लिखिया करिए, तो यह सारी बाते हैं, इस पर भी दो कमिया रह रही हैं, अब अगला जो heading होगा, इसकी कमियों को देखने के लिए, तो जो next heading दीजिएगा, वो लेखियेगा, बोर के परमाडू model की कमिया, drawbacks, drawbacks of बोर atomic model, क्या-क्या इसकी कमिया है, तो अगला heading है, next heading है, बोर के परमाडू model की कमिया drawbacks of बोर atomic model, दो कमी क्या क्या है, दो कमी यह है, कि यह जो है keval hydrogen हाइड्रोजन, केवल हाइड्रोजन, या हाइड्रोजन जैसे प्रमाडू हो, या हाइड्रोजन जैसे आयन्स हो, जैसे यह है, जैसे लीथियम प्लस टू चार्ज, ऐसा, जिसमें electron की संख्या कितनी हो, जिसमें electron की संख्या एक हो, एक है हाइड्रोजन में भी electron की संख्या कितनी है, हाइड्रोजन स्ट्रेश एक प्लस चार्ज लगा डिया है रोजन की संख्या एख रहें लितिया में प्लस टू चार्ज लगा डिया कि संख्या एख उप्लस चार्ज का मतलब उतना इल्सक्राव कर दिना तो ये जो रहें ये केवल ऐसे प्रमाड़ू के इस्पेक्ट्रम की व्याख्या कर सकता है, डिस्क्राइब कर सकता है जिसमें इलक्ट्रोनों की संख्या एक हो एक हो, इलक्ट्रोनों की संख्या एक हो, एक हो जैसे लिख सकते हैं सकती हैं कोई कह ने सब्सक्राइब कर सकता है लेकिन अगर ऐलक्ट्रोन की संख्या एक से जादा है तो उसके spectrum की व्याख्या ये नहीं कर सकता है यानि बहु इलोक्ट्रोन प्रमाडू के spectrum की व्याख्या करने में यह मौडल आसफल है यह मौडल रहा है बस अपनी लेंगुज़ सकते आप कि अगर एक से जादा इलोक्ट्रोन से बहु इलोक्ट्रॉन का मतलब एक से जादा इलोक्ट्रोन है तो उसके spectrum की व्याख्या इसके दोर आप नहीं कर सकते हैं और दूसरा पॉइंट नी क्या नहीं बता पा रहे हैं ये नहीं बता पा रहे हैं कि spectrum के victim को ये दूसरा point है कि spectrum के victim की व्याख्या भी ये नहीं कर पा रहे हैं कि व्याख्या भी इस model के द्वारा नहीं किया जा सकता है और जो spectrum के victim की जो process है उसे हम कहते हैं जिम्मन प्रभाव इसे हम कहते हैं जी मैन एफ़ेक्ट यानि लिए ब्ड़न एक और लिखना गर्वें तो ईसे हिंदी में लिखते हैं जी मान उफ़ेक्ट जीमान प्रभाव तो कहते हैं जीमान प्रभाव की भी व्याख्या नहीं कर सकता है तो चाहिए आप जीमान प्रभाव की व्याख्या नहीं कर सकता है ऐसे लिख दे या लिख दे इस्पेक्शन के विक्टन की व्याख्या इस मॉडल के द्वारे नहीं किया जा सकता है तो बात वहिए नेक्स टॉपिक हम लोग देखने जा रहे हैं दी ब्रॉगली एक्वेशन लिख दे रहूं यहां पर दी ब्रॉगली डी ब्रॉगली समीकरण इंग्लिस में अगर आप लिखना चाहते हैं तो आप इंग्लिस में भी लिख सकते हैं इंग्लिस में अगर लिखना चाहते हैं तो इंग्लिस में ले सकते हैं D Brogley की स्पेलिंग है B-R-O-Z-L-I-E D Brogley equation बहुत ही आसान सा equation है समझने का प्रयास करिएगा तो हम इसको आसानी से आपको बता पाएंगे देखिया आप Deep Brogley equation समझने से पहले थोड़ी सी बाद दूसरे समझते हैं पहले हम इसके पहले समझते हैं बाद light की या प्रकास की प्रकास की बाद या light की देखिये ऐसा कहा गया है कि जो प्रकास है इसकी जो प्राकिर्ती है ये दो तरह से है मलब प्रकास जो है दो तरह से ब्यवहार कर सकता है कैसे कैसे ब्यवहार कर सकता है तो कहा गया इसकी प्राकिर्ती प्रार्टिकल की तरह भी है यानि ये कड की तरह भी बिवहार करता है और दूसरा किस की तरह भी हो बिहेव कर सकता है तरंग यानि वेव की तरह भी बिहेव कर सकता है तो इसकी प्राकिरती बताई गई दो तरीके की हो सकती है एक तो वेव की तरह हो सकती है तरंग की तरह हो सकती है और एक कड की तरह हो सकती है अच्छा तो प्लांग जो है, प्लांग साइंटेस जो था, उसने कहा कि भाई, अगर सपोस करिये कि इसका बहेगिर तरण की तरह है, ऐसा, तो प्लांग की अनुसार, देखिये आँपे, प्लांग बता रहा है, प्लांग की अनुसार, कह रहा है कि यदि आप प्रकास को तरंग की तरह मानते हैं और इसका उर्जा जो है इसकी उर्जा को आप लिखते हैं E और उस लाइट का जो आबरिती है उसकी जो आबरिती है उसे आप म्यू लिखते हैं फ्रिक्वेंसी को म्यू लिखते हैं तो Planck कह रहा है जो उर्जा होगी ये हमेशा पर्पोस्टनल होगा frequency के, अबरिती के यानि जितनी जगा उर्जा होगी उतनी ही उसकी frequency होगी ये बात किसने कहा है ये बात Planck कह रहा है और फिर Planck कह रहा है कि पर्पोस्टनल साइन को हटाईए تو एक constant लाईए और इस constant को कहते हैं h को कहते हैं plank नियतांग क्या कहते हैं plank नियतांग इसकी value कितनी है h की value है 6.67 10 to power minus 34 joule second यह इसका मान है ऐसा है तो यह बात किसमें बता है plank नहीं कहा है कब कहा जब आप प्रकास को तरंग की तरह मानते हैं फिर Einstein आया Einstein भी है scientist Einstein ने भी describe किया light को तो Einstein के अनुसर आप देखिए Einstein के अनुसर Einstein कहरा है कि प्रकास को आप particle अगर मानते हैं तो क्या होगा अगर आप particle मानते हैं और आप यह कहते हैं कि उसका drubyman M है drubyman M अगर मानते हैं और उसकी जो चाल है उसकी चाल जो है, प्रकास के चाल की बराबर मानते हैं, चाल जो है यह बराबर मानते हैं C, प्रकास के चाल के बराबर, तो इसने कहा, कि इसकी उर्जा E is equal to हो जाएगा, C square into M के बराबर, यह कौन कह रहा है, यह कह रहा आइंस्टीन, यह आइंस्टीन का कहना है, कि द्रबेम अगर M है और इसकी चाल प्रकास के बराबर है प्रकास की चाल लिख दें हैं पर तो आगो समझनी नहीं हो जाएगे अगर प्रकास की चाल प्रकासी माना गया तो प्रकास की चाल अगर हम C मान लें प्रकास की चाल अगर हम C मानते हैं तो उसकी उरजा C square into m के बराबर होगा ये दोरों बाते किसके लिए कहे गए ये प्रकास के बारे में तो अब scientist आ रहाए डी ब्रॉगली अब देखें डी ब्रॉगली कह रहा है कि जैसे आप प्रकास को कहते हैं कि particle और तरण की तरण पाया जाता है वैसी अपना electron भी है अब सारी बाते electron के लिए कही जा रही है तो कह रहा है डी ब्रॉगली कह रहा है कि electron electron की प्राकृति nature प्राकृति भी कैसी होती है द्वैति होती है मतलब dual होती है मतलब दो तरह के से इसके प्राकृति होती है जैसे लाइट की दो प्राखिरती पाई जाती है द्वेती होती है डुएल होती है ऐसा यहां किसकी तरह ब्यवहार कर सकता है यहां कड़ पार्टकिल तथा तरंग तरंग दोनों की तरह ब्यवहार करता है दोनों की तरह ब्यवहार करता है दोनों की तरह बेवहार करता है ऐसे लिख देंगे तो दोनों की तरह बेवहार करता है तो मतलब ये दोनों बाते इसमें भी होनी चाहिए तो अब देखे दोनों बाते कॉपी करते हैं तो अब प्लांक के अनुसार फिर आईए यानि प्लांक के अनुसार प्लांक के अनुसार यदि अब इलक्ट्रोन की बात हो रहे हैं तो इलक्ट्रोन लिखिए बहुत सिंपल सी बात है यदि इलोक्ट्रोन किसकी तरह बहेब करें तरंग की तरह ब्यवहार करता है ऐसा तो क्या हो जाए जाए भाई तो उसकी उर्जा उसके आबरिती के समानुपाती होगा म्यू क्या है लिख सकते हैं म्यू क्या है इसकी आबरिती है किसकी इलोक्ट्रोन की आबरिती है तो लिख सकते हैं ये इलोक्ट्रोन की आबरिती है तो E-sign को हटाएंगे E-sign हटाया तो क्या लिख दिया H-view देखे जैसे वहाँ लिखा था तो यहाँ क्या लिखेंगे H क्या है Planck-Nia-Tank तो यह दो लाइन यहाँ भी लिख देशिएगा तो यहाँ लिख दीजेगा भाई H क्या है H बराबर है Planck-Nia-Tank यह सब कुछ अब इलक्ट्रोन के लिख देख रहे है जी भाई यहाँ भी ऐसे Dual Nature था तो यह भी इलक्ट्रोन का भी Dual Nature है तो सेम चीज़ यहाँ भी आना चाहिए ऐसा हो गया फिर कह रहा है कि भाई अब Einstein को ले आईए देखे Einstein के अनुसार Einstein के अनुसार यह दी यह दी इलक्ट्रोन यह दी इलक्ट्रोन यह दी इलक्ट्रोन कड की तरह कड न पाट के रहे कड की तरह ब्यवहार करता है ब्यवहार करता है तो उसकी उर्जा तो उसकी उर्जा E is equal to कितने के बराबर होगी भाई E is equal to C square into M के बराबर होगा C क्या है? प्रिकास की क्याल है और M electron का द्रबे मान है अब देखिए equation 1 and 2 इस equation 2 मान लीजिए और इसे क्या मान लीजिए? equation 1 इसे हटा देने हैं अब देखिए यहाँ देखिए यह equation आपका 1 है equation 1 and 2 देखिए दोनों तरफ उर्जा है तो अगर left hand side बराबर तो right hand side भी बराबर होगा यह हम सभी जानते हैं जैसे इसे मान लीजिए लिखते हैं 12 बराबर 4 गुड़े 3 ऐसे या फिर हम लिख देए क्या चीज़ या हम लिख दे या लिख देए हम 2 गुड़े 6 बराबर 12 ऐसे तो देखिए अगर यह side बराबर है तो यह side भी बराबर चाह 4 ती यह 12 कहें चाह 6 दुना 12 कहें यानि बराबर है यानि कहने के मनलब है 4 गुड़े 3 बराबर 2 गुड़े 6 होता है तो अगर 1 side बराबर left hand side बराबर है तो right hand side भी बराबर होता है इसी बात को यहां दीखा जाएगा अब देखिए इस बात को यहां समझने का प्यास करिए दोनों side में E उर्जा है यह side भी इसका बराबर होगा यानि कहने का मतलब है कि H mu यह वाला side बराबर होगा C square into mk बात क्लियर है अच्छे अब देखिए क्या होता है एक और relation हमारे पास है हमारे पास है C is equal to होता है mu lambda lambda क्या है भई तो lambda को हम कहते हैं तरंग लंबाई या तरंग दैर तरंग लंबाई कहते हैं या इसे दूसरा ना बेवलेंथ कहते हैं या इसे ही हम कहते हैं तरंग दैर या बेवलेंथ कहते हैं अगर इंग्लिस में जानते हैं तो इसे कहते हैं बेवलेंथ ठीक से लिग दे नीचे लिया एक प्रूचे वेव लेंद को मच्छे से लिए नीचे से वह जगा थोड़ा सा कम था देखे इसे कहते हैं वेव ल-e-n-z-t-h ऐसे लिखते हैं तो यहां से देखें लैम्डा की वेलु लिख लीजिए तो लैम्डा इस इकॉल टू क्या हो जाएगा लैम्डा इस इकॉल टू हो जाएगा सी मू की वेलु लिख रहे हैं तो c अपॉन लैम्डा हो जाएगा इसी वेलु को यहां रख देजे तो इस वेलु को रखेंगे तो h इंटू c बाइ लैम्डा इस इकॉल टू c इसक्वाइर इंटू m हो जाएगा तो एक सी से इसका स्वाइर कट कर दीजिए ऐसा तो यह हो जा हैगा एच इंटू c इंटू m के अब देखिए अगर मान लीजिए कि कोई कोई पार्टकिल है कोई कड है यह दी किसी कड का विख वी है बैस C के बराबरना तो प्रकास के लिए C है न अगर कोई पार्टकिल है तो उसका वेक अगर V है तो क्या हो जाएगा तो क्या हो जाएगा तो lambda is equal to क्या हो जाएगा h upon m into V हो जाएगा यह हो जाएगा देखिए C को V से replace कर दीजिया हो गया इसे ही हम कहते है डी ब्रॉगली समीकरण इसे डी ब्रॉगली समीकरण कहा जाता है असांसी बात है देखिए ऐसे इस तरीके से अब देखिए क्या होता है हम एक relation और जानते हैं कि समवेग समवेग या मोमेंटम समवेग या मोमेंटम को अगर हम क्या कहते हैं P से लिखते हैं तो यह बराबर होता है M गुड़े V के ऐसा तो अगर इस P की value यहां रख दी जाए तो यानि lambda is equal to क्या हो जाएगा H upon P हो जाएगा एक relation देखिए यह भी जानी है कि lambda is equal to H upon P के भी बराबर होता है तो यह दो relation numerical करने में हमें आसानी करते हैं तो इन दो relation को ध्यान में रखेंगे यह D-Brogly Semikran पूरा complete है तो इस D-Brogly Semikran को इस तरह से समझेंगे कि actual में जो light के लिए हमने derivation किया हुआ है जो equation हमारे पास है उसी को implement हम कहा कर रहे है D-Brogly Semikran के लिए किया जा रहा है तो यह यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा H यहाँ पर Planck नियतांक है और जिसका मान अभी मैंने कुछ बिर पहले लिखा हुआ था 6.67 into 10 to part minus 34 Zool second इसका value होता है यह सारी बाते किसके लिए है D-Brogly equation के लिए यह सारी बाते यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे इसके अगला जो हमारे lecture होगा उसमें हम इसके आगे के चीज़ों को देखेंगे तब तक के लिए धन्यवाद Thank you